नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel rainbow study में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है भारतीय कृषि। भारतीय कृषि से जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न बन सकते हैं वो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। प्रश्न नंबर एक है, भारत का कौन सा शहर अंगूरों की खेती के लिए प्रसिद्ध है? तो भारत का कौन सा शहर अंगूरों की खेती के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन दिए हैं नासिक, नागपुर, सोलापुर, उज्जैन। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है नासिक। नासिक अंगूरों की खेती के लिए प्रसिद्ध है। दूसरा प्रश्न, सुनहरी क्रांति का संबंध है। सुनहरी क्रांति का संबंध किससे? फल उत्पादन से, मछली उत्पादन से, दुग्ध उत्पादन से या फिर आलू उत्पादन से। तो सुनहरी क्रांति का जो संबंध है वो फल उत्पादन से है। गन्ने में कौन सी शर्करा पाई जाती है? तो गन्ने में जो कौन सी शर्करा पाई जाती है? सुक्रोज, स्टार्च, गैलेक्टोज या फिर लैक्टोज। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है सुक्रोज। भारत में हरित क्रांति के जनक किसे माना जाता है? तो भारत में जो हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? इसमें ऑप्शन दिए हैं doctor Borlaug, doctor Swaminathan, doctor Thomson या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है बी, डॉक्टर स्वामीनाथन। निम्न में से कौन सी रबी की फसल नहीं है? तो निम्न में से कौन सी रबी की फसल नहीं है? गेहूं, जौ, रेपसीड या जूट। तो दोस्तों गेहूं भी रबी की फसल है, जौ और रेपसीड तीनों ही रबी की फसल है, लेकिन जूट जो है वो रबी की फसल नहीं है। भारत में दुग्ध उत्पादन में अग्रणी राज्य है। तो भारत में जो दुग्ध उत्पादन में अग्रणी राज्य है वो कौन सा है? पंजाब, हरियाणा, गुजरात या फिर उत्तर प्रदेश। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है option number D, Uttar Pradesh. Bharat में मसालों का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है। तो भारत में जो मसालों का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है, इसमें ऑप्शन दिए हैं गुजरात, बी दिया है पंजाब, सी दिया है केरल और डी कर्नाटक। तो इसका जो सही उत्तर है वो है सी, केरल। केरल में मसाले सब सबसे ज़्यादा उत्पादन किए जाते हैं। दक्षिण भारत में सबसे ज़्यादा चाय उत्पादन करने वाला राज्य है। तो दक्षिण भारत में सबसे ज़्यादा चाय उत्पादन ए दिया है Kerala, B Karnataka, C Tamil Nadu, D Andhra Pradesh. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है सी, तमिलनाडु। निम्नलिखित में से किस राज्य में सोयाबीन की खेती सबसे ज़्यादा होती है? तो सोयाबीन की जो खेती सबसे ज़्यादा होती है वो कौन सा राज्य है? इसमें ऑप्शन दिए हैं पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है सी, मध्य प्रदेश।
केसर सबसे ज़्यादा उत्पन्न होती है, तो केसर कहाँ सबसे ज़्यादा उत्पन्न होती है? तो ऑप्शन दिए गोवा में, केरल में, कश्मीर में या फिर पूर्वोत्तर की पहाड़ियों में। तो इसका जो सही उत्तर होगा सी, कश्मीर में। भारत में सर्वाधिक जूट उत्पादन करने वाला राज्य, तो भारत में जो सर्वाधिक जूट उत्पादन करने वाला राज्य है वो कौन सा है? ए दी, ए दिया है असम, बी मेघालय, सी गुजरात और डी पश्चिम बंगाल। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है डी पश्चिम बंगाल। उत्तर प्रदेश की प्रमुख फसल है, तो उत्तर प्रदेश की जो प्रमुख फसल है वो कौन सी है? ए दिया है मक्का, बी गेहूँ, सी चावल और डी कपास। तो उत्तर प्रदेश की जो प्रमुख फसल है वो है गेहूँ, ऑप्शन नंबर बी। किस र-, किन निम्न राज्यों में से कौन काजू का प्रमुख उत्पादक है? तो निम्न राज्यों में से काजू का जो उत्पादक राज्य है वो कौन सा है? ऑप्शन दिए गोवा, केरल, कश्मीर या फिर गुजरात। तो इसका जो सही उत्तर है वो है बी केरल, काजू उत्पादन का प्रमुख राज्य है। I R twenty, I R twenty क्या है, किससे संबंधित है? तो गेहूं से संबंधित है, चावल से संबंधित है, गन्ना से या फिर कपास से। तो इसका जो सही उत्तर होगा बी चावल से संबंधित है। भारत में तंबाकू की खेती के अंतर्गत अधिक क्षेत्र है, तंबाकू सबसे अधिक किस राज्य में होती है? तंबाकू के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र है, ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश, केरल, आंध्र प्रदेश या गुजरात। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो सी आंध्र प्रदेश। भारत का राष्ट्रीय फल है, भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? आम, सेब, संतरा या अमरूद। तो इसका जो ऑप्शन ए है वो ठीक है, आम है राष्ट्रीय फल। निम्नलिखित में से कौन सी नकदी फसल है? निम्नलिखित में से कौन सी नकदी फसल है? ऑप्शन है ए गेहूं, बी तंबाकू, सी गन्ना, डी कपास। तो इसका जो आंसर होगा वो है बी तंबाकू नकदी फसल है। निम्न में से कौन सी खरीफ की फसल नहीं है? तो निम्न में से जो कौन सी खरीफ की फसल नहीं है? ए दिया है कपास, बी मूंगफली, सरसों और मक्का। तो दोस्तों इसका जो ऑप्शन सी है वो सही है, सरसों जो है वो रबी की फसल है, खरीफ की नहीं है। खरीफ की फसल काटी जाती है, तो खरीफ की फसल जो कब काटी जाती है? तो खरीफ की फसल जो है कब काटी जाती है, इसमें ऑप्शन दिए मार्च में, नवंबर में, जून में या फिर जुलाई में। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है बी नवंबर में काटी जाती है खरीफ की फसल। भारत में किस खाद्य फसल का उत्पादन सबसे अधिक होता है? तो किसका उत्पादन सबसे अधिक होता है भारत में? ऑप्शन दिए गेहूं, चावल, ज्वार या मक्का। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है बी, चावल का उत्पादन भारत में सर्वाधिक होता है। भारत में चावल की खेती उन क्षेत्रों में होती है जहां वार्षिक वर्षा जहां वार्षिक वर्षा 20 सेंटीमीटर से अधिक है, 30 सेंटीमीटर से अधिक है या 60 सेंटीमीटर से अधिक है या फिर 100 सेंटीमीटर से अधिक है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो है डी, 100 सेंटीमीटर से अधिक है, वहाँ पर चावल की खेती होती है। तो दोस्तों ये थे भारतीय कृषि से संबंधित मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट्स और लाइक शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।